ज्यादा कुछ ना बोलते हुए है अज मैं सीधा ही अपने जो एक्सपरिमेंट ही इसको शुरू कर दूँगा तो एक्सपरिमेंट क्या है है वैवे पूल जानो लो जो आप देख रहे हैं ग्लूगन यह सच रहे हैं बहुत ज्यादा गरमा देख तो इसमें से जो ग्लू है वो मेल्ट होना शुरू हो चुकिया देखो इस वाट ग्लू को इस पानी के अंदर जलाने वाल और फिर देखेंगे कि पानी के अंदर जो ग्लू है वो किस तरह से निकलती है तो वीडियो आज बहुत जादा इंट्रेस्टिंग होने वाली है तो जीना ज्यादा कुछ बुले इस वीडियो को शुरू करें इस वीडियो में जो कुछ बिखाया गया है पुरी सेफ्टी के साथ किया गया है तो आप इसा कुछ गिखर पर जरने की कोईशिश्चिस मत किजिएगा अगर करना ही है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा आथ दोस्तों आप देख सब्सक्राइब की मेरां ना छुरू है कि यह कि देख्राइब है इसको मैं पानी कंदर चलाने वालने हूं भार देख़ूगा कि क्या होता है कि तो मैंने जो होगलो मेल्ट कर रहा हूं मैं बहुत जालत होगलो डादूँगा मैं एक ही बारे में इसको उपर से प्रेस कर रहा हूं कि और यह देख सकते हो आप इसके अंदर क्या हो रहा है दोस्तों मैं इसके अंदर देख सकते हो आप शायद ना देख आधा हूं सீशंः आ थो मैं पोड़ा ओपर से दिखा देता हूं कि अपने बनाने जैसा नहीं लग रहा है जैसे हम जलेबी यह बनाते हैं मैं जलेबी के तरह लग रहा है सच में यार मैंने विल्कुल भी ऐसा एक्सपेक्ट नहीं किया था कि जब हम पानी के अंदर डालेंगे तो ऐसा होगा मैं सुचा था सिंप्ली पानी के साथ मिक्स हो जाएगी पानी के साथ घूल जाएगी लेकिन ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ है आपर तो उल्टा जलेबिया ही बनने लगी देखो और लू की जलेबी बनाते हैं यह देखो इस तरह से यह देखो काफी मज़ेदार है यह मैंने तो ऐसा बिल्कुल एक्टनी यह दो आपकी शायद यह पानी के साथ भूल जाएगी लेकिन यहां पर तो जलेबिया ही बन गई है यह देखो होट ग्लू की जलेबी है होट ग्लू की से बनी जलेबी तो यह होता है जब हम ग्लू गन को पानी के अंदर चला जाते हैं इस तरह से जलेबिया बन जाती है ग्लू की देखो तो अगर विडियो आपको मजा आया है विडियो में आपको तो विडियो इत लाइक जरूश देचेगा चैनल कोटो सुच्ट्राइब नीके तो चैनल को सुच्ट्राइब भी कर देचेगा मैं मैं मत आपस अपने नेक्स